इस session के अंदर हम replace की command को समझने की कोशिश करें replace का formula actually आपके original text में आप उसे बताएंगे किस text को change करना है उस text की position क्या है और उसकी जगा पर कौन सा नया text आपको चाहिए तो यह जब आप उसे बताएंगे तो वो originally text के अंदर formula की मदद से text को replace कर देगा अब इसकी एक example हम देखते हैं फिलाल इसको दो मिटे लिए छोड़ें एक नही example से मैं आपको बताता हूँ equals to मैंने का आप replace करे bracket open old text कहता है किस text को basically आपने replace करना है मैंने का मुझे इस text को replace करना है okay fine comma लगा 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 दिया कहता है start number बताइए आपको किस text को actual में replace करना है तो मैंने का कि भी आप text number 2 मेरी start number है यानि B को replace करें comma number of characters कितने replace करना है मैंने का कि number of character एक ही replace करना है यानि मुझे से B को ही replace करना है C D E के साथ कोई changing नहीं करना है तो मैंने का number of characters मेरा एक ही है okay fine comma new text बताइए चाहते क्या है आप तो भई मैं चाहता हूँ कि आप इसकी जगा पर इर्फान लिखते है लेकिन इर्फान चुकिए एक text है इसलिए उसे inverted comma में define करना पड़ेगा जब आप hard code देंगे न तब तो मैंने इर्फान को यहाँ पर inverted comma में define किया and then bracket close and then enter आप देखें A इर्फान C D E तो खाली जो B है वो replace हो गया इर्फान के साथ अब इर्फान में space नहीं आ रहे है कोई बात नहीं हम space ले आते हैं double click करते हैं या app to button प्रेस करके हम sell address में दोबारा जाते हैं और inverted comma जब हमने लगाया तो उसके बाद space इर्फान space and then invert comma close and then enter अब आप देखें यह नाम वो हमें properly prompt हो रहा है अब इसकी example मैंने यहाँ पर बना दी है आपके सामने के यह हमार original text है इसकी start position 2 जह हो उसको change करो number of 5 characters change करो और उसकी जगा पर x ले आओ जब इसको करके देखते है equals to replace packet open मैंने का number of text मेरा यह है इस text को आप change करे start number मैंने का letter 2 से change करना शूरू करो comma number of characters कितने change करे हमने का कि आप number of characters 5 उसको change करो comma और उसकी जगा नया text क्या ले आओ हमने का उसकी जगा नया text आप x ले आओ enter किया अब आप देखे a के बाद b c d e f यह पांच हो letter replace हो गए x के साथ इसी तरह से अब मैं number 2 यानी b को a की letter को change करना चाहता हूं उसी जगा मैं hello लिखना चाहता हूं हमने formula लिखा equals to replace bracket open text हमने define किया number of characters start character 2 है number of character 1 ही है और उसी जगा पर क्या लेकर आए hello लेकर आचाहिए तब देखें hello के बीच में आ लिया और इसी को drag कर लेते तो हमारे पास number of 5 characters replace हो गए number 2 start position थी तो B, C, D, E, F हमारे replace हो गए hello के साथ तो replace का formula आगे हम देखेंगे इंशालेक real life example में के replace का formula हमारी किस तरह से मदद करता है लेकिन यहाँ पर हमने इस बात को समझ लिया कि जब आप replace के formula को इस्तमाल करेंगे तो उसका procedure क्या होगा और आपको की इन बातों का ख्याल रखना है झाल